Hey guys, is Neeraj and you are watching Qtricks 2.0। स्वागत है आप सभी का Qtricks 2.0। अभी हम लोगों ने previous year question paper की सीरीज शुरू करी है। टॉपिक वाइज जो है, सबसे पहले अपने बेसिक्स को वो करिए, आप स्ट्रॉन्ग करिए। उसके लिए नीचे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे ही टॉपिक्स के जो है लिंक दिए हुए हैं, वहाँ पे जाके आप ज़रूर उनको पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा लाइट का इशू है, इसीलिए मैं अपनी विजिबिलिटी को हटा रहा हूँ, बट आपको प्रॉपर क्लास आपको ये पढ़नी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास आज के पहले क्वेश्चन के साथ, ठीक। जैसे कि आप लोगों ने देखा there is a few problem of light, ठीक है। तो अभी हम लोग क्लास पढ़ सकते हैं रेगुलर, मेरे बिना नहीं, मेरी वॉइस तो आई रही होगी आपको, मैं दिखूंगा नहीं बस, ठीक है। लाइट की प्रॉब्लम रिजॉल्व होते ही मैं आपको फिर से दिखने लगूंगा। तो जो आज का पहला क्वेश्चन है हमारा वो क्या है? पहला क्वेश्चन हमारा है, यदि 27 की पावर x बराबर नौ बट्टा तीन की पावर x, तो x का मान ज्ञात करिए। 27 to the power x is equals to nine upon three x, three to the power x, तो x की वैल्यू, ठीक है। तो देखो कई सारे क्वेश्चंस होते हैं ना जो टॉपिक से रिलेट नहीं करते, जो टॉपिक वाइज नहीं होते हैं, है ना। जैसे ये क्वेश्चन है, अब इसको मैं किसका क्वेश्चन कहूंगा, इसको मैं एक्सपोनेंट्स का क्वेश्चन भी कह सकता हूँ, लेकिन आपका जब सिलेबस देखोगे तो कोई पर्टिकुलर सिलेबस तो है नहीं, यानी बेसिकली आपसे वो सिक्स सेवन्थ एट तक की, इवन नाइन तक की मैथ्स भी पूछ सकते हैं। तो सिक्स सेवन्थ एट नाइन में जितना भी सिलेबस है उसको हमको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन उसका एडवांस लेवल पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए 27 to the power x is equal to nine upon three, इसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए ध्यान से। तो क्वेश्चन है हमारा 27 to the power x is equal to nine upon three to the power x। सबसे पहले तो हम इसमें करेंगे कि क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे, तो इसके नीचे वन एज्यूम कर लेंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कुछ इस तरीके से करेंगे कि केवल three to the power x को यहाँ लेके जाएंगे और नाइन अपनी जगह पर रहेगा। अब जब ये three to the power x यहाँ चला जाएगा तो ये बन जाएगा आपका twenty seven to the power x into three to the power x, क्योंकि यहाँ पे डिवीजन में है, यहाँ जाएगा तो इंटू हो जाएगा, इतना तो सबको आता ही होगा, ठीक है। अब एक्चुअली हमको क्या करना है, इस ट्वेंटी सेवन को थ्री की पावर में लिखना है। तो तीन थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, यानी ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं थ्री का क्यूब और इसकी पावर फिर एक्स, फिर इंटू थ्री की power x is equal to nine, ठीक है। अब यहाँ पे जब जब कुछ ऐसी कंडीशन आए, देखिएगा ध्यान से, कि अगर पावर के ऊपर पावर है तो उस केस में जो पावर होती है वो मल्टीप्लाई हो जाती है, ठीक है। जैसे थ्री है, थ्री की पावर थ्री और उस पूरी की पावर एक्स है, तो उसके केस में हम कह सकते हैं three to the power three x, यानी थ्री इंटू एक्स। जैसे कि आप ऐसा समझो कि टू की पावर फोर है और इस पूरे की पावर टू है, तो ये हो जाएगा two to the power four two ज़ा एट हो जाएगा, ठीक है, इंटू थ्री का three to the power x is equal to. अब इस नाइन को भी हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, यस और नो लिख सकते हैं ना। आगे देखते हैं, अब ये है three to the power three x into three to the power x, ठीक है, three to the power x. तो अब इसमें क्या करना है, एक रूल ये भी होता है कि अगर जब ये एक्सपोनेंट्स हम पढ़ते हैं, यानी जो पावर वाला चीज़ हम पढ़ते हैं, तो अगर इसमें बेस सेम हो तो उनकी पावर्स आपस में ऐड हो जाती हैं, क्योंकि यहाँ पे बेस सेम है, दोनों ही बेस थ्री हैं, तो थ्री की पावर ऐड हो जाएगी, यानी पहला वाला थ्री एक्स और दूसरा एक्स, यानी थ्री की power three x is equal to three का स्क्वायर। अब एक और रूल है, अगर बेस सेम हो और दोनों ही इक्वल में हो तो उनकी पावर भी इक्वल हो जाती है। ध्यान से समझना, मैंने क्या कहा पहली कंडीशन में, अगर बेस सेम हो और दोनों मल्टीप्लाई में हो तो दोनों की पावर ऐड हो जाती है। ये सब हम पढ़ेंगे जब हम टॉपिक पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, है ना। फिर उसके बाद ये हो गया three to the power three x plus x और is equal to three का स्क्वायर। अगर बेस सेम हो और इक्वल में हो तो उनकी पावर भी इक्वल हो जाती है, लेकिन अलग से इक्वल होती है, बेस में इक्वल नहीं होती, अलग से। मतलब हम यहाँ पे कह सकते हैं कि three x plus x is equal to two, यानी four x is equal to two, यानी x is equal to two upon four, यानी x is equal to one upon two, one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, यानी x is equal to one upon, यानी आंसर क्या हो गया आपका, आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर, ठीक है। आसान क्वेश्चन था, बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं था। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें जो फॉर्मूले थे वो आपको पढ़ने थे, समझने थे। एक तो ये है, तो ये है कि अगर पावर के ऊपर पावर हो तो मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है, और अगर बेस सेम हो मल्टीप्लाई में हो तो पावर ऐड हो जाती है, और अगर बेस सेम हो और इक्वल में हो तो पावर्स को हम आपस में इक्वल कर सकते हैं। आंसर हमारा आ गया one by two, that is option number, ठीक है। होपफुली समझ में आया होगा आप लोगों को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन है हमारा वन जीरो सेवन, 272 का स्क्वायर माइनस 128 का स्क्वायर का वर्गमूल ज्ञात करिए, ठीक है। तो 272 का स्क्वायर, तो अब देखो ये जो क्वेश्चन है इसको आप दो तरीके से कर सकते हो, ठीक है, तो आप दो तरीके से कर सकते हो। देखो मैं अब आ जाता हूँ आपके सामने क्योंकि लाइट का इशू रिजॉल्व हो गया है। इसको आप दो तरीके से कर सकते हो, 272 का स्क्वायर माइनस 128 का स्क्वायर, ठीक। तो अब अगर आप इसको ऐसे करो कि 272 का स्क्वायर निकाल लो, यानी 272 इंटू टू कर लो और फिर 128 इंटू 128 कर लो, तो वैसे भी आप कर सकते हो, आपका आंसर वैसे भी आएगा। लेकिन यहाँ पे बहुत ध्यान से एक चीज़ देखनी है आपने, क्या देखना है जरा ध्यान से देखो। यहाँ पे ना जो आपको गलत किया जाएगा, जो आपको कंफ्यूज किया जा रहा है वो क्या, 272 का स्क्वायर तो है लेकिन माइनस वन ट्वेंटी एट का स्क्वायर यहाँ नहीं है, ये ब्रैकेट यहाँ लगा दिया है। तो अगर आप मतलब जल्दीबाजी में देखोगे ना तो आपको ये लगेगा कि 272 का स्क्वायर है और माइनस वन ट्वेंटी एट का स्क्वायर है। तो अगर आप ऐसे भी सॉल्व करोगे ना तो भी आपका जो आंसर आएगा वो इन ऑप्शंस में शायद हो, होता है ऐसा, लेकिन जो स्क्वायर है ना ये बाहर है, जो स्क्वायर है ये बाहर है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो अगर ये स्क्वायर अंदर होता तो हम फॉर्मूला लगा सकते थे A square minus B square, लेकिन क्योंकि स्क्वायर बाहर है तो अब हमें फॉर्मूला हम नहीं लगा सकते। तो अब हमारे पास क्या ऑप्शन है कि हमें 272 इंटू टू सेवेंटी टू यहाँ पर करना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं है, हम इजीली कर सकते हैं। टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर और वन फाइव।
ठीक है। फिर है सेवन टू ज़ा फोर्टीन कैरी वन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और one fifty carry five, seven to ज़ा फोर्टीन और फाइव आपका हो जाएगा नाइन, ठीक है। फिर टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा सेवन टू ज़ा फोर्टीन कैरी वन, टू टू ज़ा फोर और वन फाइव, ठीक है। तो ये आ गया फोर फोर फाइव और फोर नाइन, नाइन और फोर थर्टीन कैरी वन, फाइव और वन सिक्स और वन सेवन, यानी हमारा आ गया seven three nine double four. क्या आया? Seven three nine double four. इसमें से आपको वन ट्वेंटी एट को माइनस करना है, तो वन ट्वेंटी एट को माइनस कर दीजिए। वन ट्वेंटी एट को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा आपका एट और सिक्स फोर्टीन, एट और सिक्स फोर्टीन हो गया। और फिर उसके बाद यहाँ पे आपका बचेगा थ्री, तो थ्री में से टू गया वन, नाइन में से वन गया एट, और ये आपका है थ्री और ये हो गया सेवन। अब जरा यहाँ पे एक बात समझना, सेवन थ्री एट वन सिक्स आया माइनस करने के बाद। अब ये तो अंडरस्टूड है ना कि अगर इसका स्क्वायर हम करेंगे तो इससे बड़ा नंबर आएगा, तो ना ही टू फिफ्टी सिक्स आ सकता है, ना ही टू फोर्टी आ सकता है, ना ही टू हंड्रेड आ सकता है, ना ही वन फोर्टी फोर आ सकता है, नहीं आ सकता ना। इसका मतलब यहाँ पे क्वेश्चन में गलती थी, है ना। मैंने इसीलिए पहले डाउट क्लियर नहीं किया क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में तो नहीं आएंगे, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करने बैठोगे तब ऐसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। मैंने भी पहले क्वेश्चन नहीं देखा होता है, मेरी टीम मुझे बना के देती है, मैं बस आपको पढ़ाने आता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे गलती हो सकती है, इससे भी गलती हो सकती है, हालांकि देखते ही समझ में आ गया था कि नंबर तो बड़ा आएगा, फिर टू सेवेंटी टू का स्क्वायर तो बहुत बड़ा होगा, उसमें से वन ट्वेंटी एट माइनस करोगे, छोटा सा वन ट्वेंटी एट, उसका स्क्वायर करोगे तो इससे तो बड़ा ही नंबर आएगा। यहाँ पे ये क्वेश्चन में गलती है। क्वेश्चन होना क्या चाहिए था एक्चुअली? क्वेश्चन वही होना चाहिए था कि जो स्क्वायर है वो अंदर रहना चाहिए था और इस, ये, ये जो ये बाहर लगना चाहिए था। तो एक बार ऐसे भी ट्राई कर लेते हैं, ठीक है, एक बार ऐसे भी ट्राई कर लेते हैं, क्या पता आंसर आ जाए। तो ये अब लगा दो आप formula A square minus B square, मतलब जो हमारा फॉर्मूला होता है, ऐसे तो आया नहीं हमारा आंसर, तो मैं इसको इरेज कर देता हूँ फिलहाल, है ना। ऐसे तो हमारा आंसर आया नहीं, तो इसको हम छोड़ देते हैं। अब जो आपको सीखना है वो सीखना है कि अगर क्वेश्चन आपका ऐसा होता, क्वेश्चन ऐसा होता कि 272 का स्क्वायर माइनस 128 का स्क्वायर और फिर ब्रैकेट होता, तो इस केस में हम फॉर्मूला लगाते हैं A square minus B square का फॉर्मूला। इसको आप ए मान लो, इसको बी मान लो। A square minus B square का फॉर्मूला होता है A plus B A minus B, ठीक है। तो ए प्लस बी का क्या मतलब है कि 272 प्लस 128 ब्रैकेट क्लोज, फिर 272 माइनस 128 ब्रैकेट क्लोज। तो 272 प्लस 128 कितना होगा, 8 और 2 10 कैरी 1, 7 और 2 9 और 1 1 10 कैरी 1, 2 और 1 3 और 1 4, ये हो गया आपका 400, ठीक है। इंटू इसमें से माइनस कर दोगे 128 तो 8 और 4 12, ठीक है, 6 में से 2 गया 4 और 2 में से 1 गया 1, 144। अब इसको भी 4 से मल्टीप्लाई कर दो, 0 0 तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन कैरी वन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और one seventeen carry one, four one ज़ा फोर और वन फाइव, तो ये आ जाएगा आपका answer five seven six double zero, ये आपका आ गया, ठीक है। तो अभी five seven six double zero आ गया। अब ये आंसर नहीं है क्योंकि आपने आपने आगे तो क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं। आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। क्या करना है, इसका वर्गमूल ज्ञात करना है, ठीक है। तो वर्गमूल कैसे निकालेंगे, तो वर्गमूल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसका अंडर रूट निकालेंगे। तो इसका अंडर रूट का क्या मतलब है, अब देखो यहाँ पे तक हमें ना पहुंचने की जरूरत भी नहीं थी, हम इसका भी अंडर रूट यहाँ पे निकाल सकते थे। तो इसका अंडर रूट कैसे निकलेगा, फोर हंड्रेड का होता है ट्वेंटी और वन फोर्टी फोर का कितना होता है, ट्वेल्व होता है, यानी बारह दूनी चौबीस, यानी दो सौ चालीस हमारा आंसर होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन में मिसप्रिंटिंग थी, ये जो स्क्वायर है वो यहाँ नहीं होना चाहिए था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर होगा टू फोर्टी, ठीक है। तो होपफुली क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो हमसे कह रहा है, एक सीधी पंक्ति में दस मीटर के अंतराल पर बच्चे खड़े हैं, ठीक है। प्रथम तथा दसवें बच्चे के बीच की दूरी कितनी होगी, ठीक है। तो प्रथम और दसवें बच्चे की दूरी कितनी होगी, तो, तो सिंपल सी बात है। देखो यहाँ पे पहला बच्चा है, एक मैं स्केल लगा लूँ क्या, यहाँ पे स्केल लगा के खींच देते हैं लाइन, या यहाँ पे खींच देते हैं एक, यहाँ पे, यहाँ four five six seven eight, ठीक है। तो ये हो गया दसवां बच्चा, ठीक, काम करते हैं। ये हो गया आपका पहला बच्चा, स्केल हटानी पड़ेगी हमको यहाँ। ये दूसरा बच्चा हो गया, हो गया, हो गया, सातवां हो गया, आठवां यहाँ पे हो गया, यहाँ पे, ठीक है। इसको हम अब स्केल को हटा देते हैं। तो पहला बच्चा यहाँ बैठा है, दूसरा यहाँ, तीसरा यहाँ, चौथा यहाँ, पांचवा यहाँ, छठा यहाँ, सातवां, आठवां, नवां, दसवां। ये मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा बना दिया, कोई बात नहीं, ठीक है। तो दस बच्चे बैठे हुए हैं। तो क्या कह रहा है कि दस मीटर के अंतराल पर खड़े हैं। तो वैसे तो अंडरस्टूड क्वेश्चन था, लेकिन मैं समझाने के लिए आपको यहाँ पे कर दिया। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी दस मीटर है। तो ऐसे कितने पेयर हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ पेयर है। यहाँ पे दसवां खत्म हो जाता है, तो दस गुणा नौ नब्बे मीटर। टोटल आपका आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नाइन्टी मीटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन जीरो नाइन यानी नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। दो हज़ार एक सौ साठ रुपये को एक बट्टा तीन अनुपात एक बट्टा चार और अनुपात एक बट्टा छः, ठीक है, के अनुपात में बांटा जाए तो पहले हिस्से का मान क्या होगा, ठीक है, पहले हिस्से का मान क्या होगा ये आपसे पूछा गया है। तो देखो कभी भी आपको अगर रेशियो में डिवाइड करना है किसी अमाउंट को, तो अगर वो फ्रैक्शन में रेशियो है तो पहले उसको नॉर्मल में चेंज करना पड़ता है, यानी हमको one by three ratio one by four ratio one by six को नॉर्मल फ्रैक्शन में चेंज करना पड़ेगा। तो नॉर्मल फ्रैक्शन में चेंज करने, नॉर्मल रेशियो में चेंज करना पड़ेगा। तो नॉर्मल रेशियो का क्या मतलब है कि पहले आप इसका एलसीएम ले लो, तो एलसीएम हो जाएगा इसका ट्वेल्व, ये हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व रेशियो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व रेशियो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, यानी जो ये फ्रैक्शन वाला रेशियो था इसका जो सिंपलेस्ट फॉर्म आया वो आया फोर रेशियो थ्री रेशियो टू, ठीक है। तो आप ही मान लीजिए कि पहले वाले को फोर एक्स मिला, हालांकि बिना एक्स के भी कर सकते हो, दूसरे वाले को थ्री एक्स मिला और तीसरे वाले को टू एक्स मिला, ठीक है। यानी four x plus three x plus two x की जो वैल्यू होगी वो होगी दो हज़ार एक सौ साठ रुपये। आपको पहले हिस्से का मान बताना है तो उसके लिए पहले आप एक्स का मान निकाल लो, तो फोर और थ्री सेवन, सेवन और टू नाइन, यानी नाइन एक्स की जो वैल्यू आ गई वो आ गई टू वन सिक्स जीरो, यानी जो एक्स की वैल्यू आ गई वो आ गई two one six zero upon nine. तो एक्स की जो वैल्यू आएगी वो आएगी नाइन टू ज़ा एटीन, ठीक है, नाइन टू ज़ा एटीन हो गया, उसके बाद आपका इक्कीस है तो तीन बचा, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स यानी टू फोर्टी, एक्स की वैल्यू टू फोर्टी आ गई। तो आपको पहले हिस्से का मान बताना है, तो पहला हिस्सा क्या था, फोर एक्स था, यानी फोर इंटू दो सौ चालीस टू फोर्टी हो जाएगा जीरो, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर टू ज़ा एट और वन नाइन, यानी नाइन सिक्सटी आपका आंसर होगा, जो है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। क्लियर है इतना? बहुत आसान क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी संख्या के दो सौ प्रतिशत का मान नाइन्टी है, नब्बे है, तो अस्सी प्रतिशत का मान कितना होगा। अब इसमें ना एक्स वैक्स एज्यूम करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सिंपल तरीके से करिए कि टू हंड्रेड परसेंट की जो वैल्यू है वो नाइन्टी है, तो वन परसेंट की जो वैल्यू होगी वो होगी नाइन्टी अपॉन टू हंड्रेड, तो आपकी जो एट्टी परसेंट की वैल्यू होगी वो होगी ninety upon two hundred into eighty. तो जीरो से जीरो काट दीजिए और ये वाला जीरो से ये वाला जीरो काट दीजिए, टू फोर ज़ा एट हो गया, नाइन फाइव ज़ा आपका हो गया, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स हो गया। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा।